नमस्कार आप सभी को मेरे नाम अशोग वी रादव एडवकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइस पर वीडियो अफ्लोड करता हूं जो कि आप सब लोग उसको लाइक करते हैं पसंद करते हैं शेयर करते हैं और अब तक अगर आपने सिल को सब्सक्राइब नहीं क सब्सक्राइब करते हैं उसी के बारे में सबाटनी है कि मेरे पास 12 DB ये तीन केस मेरे पर लगा दिये गए हैं और अब केसिस के बाद मैंने काफी कोशिच कर ली कॉंप्रमाइस की फैसला करने की मैं सोच रहा हूँ कि मेरा घर किसी प्रिकार से ना बिगड़े लेकिन अब मजबूरी बन गई है क्यूंकि केसिस मेरे सरब चड़ गए है मुझे बार-बार थाने से कभी नोटिस आयाता है तो कभी सम्मन आयाता है तो कभी वारंट आयाता है मैं परशान हो गया हूँ और अब मजबूरी बन गई है मेरे लड़ना उससे अब मुझे बताएं सर मैं क्या करूं तो ऐसे ही यह सवाल है तो इस सवाल का जवाब जहां हमने दिया वह भी आप सुनिएगा लेकिन उससे पहले मैं आपसे यह रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप तुरण सब्सक्राइब करने और इस वीडिय हो गया था और डिस्प्यूट क्या था मैं उसके बारे में नहीं बता पाऊंगा लेकिन आपको यह बताऊंगा कि दोनों का डिस्प्यूट होने के बाद यह दोनों लगबग एक साल बर अलग रहे और उसके बाद इस दोरान इनकी बात चलती रही मतलब कॉम्प्रमाइस की लेकिन कॉम्प्रमाइस किसी परकार से नहीं हो पाया क्योंकि कहीं कंडिशन लड़की के तरफ से तोनों एक दूसरी कंडिशन नहीं माने और नहीं माने तो फिर दोनों में लगब लड़ाई जगड़े चलते रहे एक साल बात पतनी ने इन पर सेक्शन 498 यानिकि दहेज म पर और उस दोरान पर इनकी लिखने के बाद इनकी जो चार्शीट थी लग गई और लगने के बाद वह पहुंच गई और इस दोरान की कोई आरेस्टिंग तो नहीं हुई लेकिन यह मेडियेशन में जो मेडिशन था क्योंकि अपार रूल है कि मेडिशन होता है पती पतनी दिया उसको कि हम कोट में जाके अपनी जमानत करा लेंगे और उसमें एक साल एक महीने की इनके पास डेट लगी थी एक महीने का समय मिला था उसके बाद इनका इनके ऊपर इन्होंने पतनी ने सेक्शन 125 CRPC का केस भी कर दिया उसके बाद इनके पास उसका संबन नोटिस आय कहीं पर पतनी मतलब बुलकु छोड़ नहीं रही है उनको लगाता उन पर केस पर केस पर रहे जा रही है उन्होंने एक भी कोई केस नहीं किया अगेंस्ट और यह उससे हर केस को जेलते चल आए जब इंसान परशान हो जाता है तो फिर कुछ ना कुछ रास्ता ढूंदता ह लेकिन आप उनको वीडियो मिली कुछ मेरा उनको कंटेंड मिला इनको अच्छा लगा यहनोंने मेरी वीडियो देखिए मेरे सामने हैं मैं क्या करूं तो ऐसे समय पर देखिए बहुत क्रिटिकल के सेटूशन सिस्टुशन है कि एक पती है पती पती के परिवार बाले पू प्रशान हो जाता है समझ नहीं आता है तो ऐसे समय पर आपको साथ में अगर ऐसा कोई घड़ना होती है जिसमें की सेक्षिन 498 के साथ में डीवी मेंटेनस सारे केसे अगर आप लगा दिये गए हैं तो यहां पर क्या करना आपको किस तरीके से इन चीजों को सेटल करना है है तो मैं आपको कुछ बास बताता हूं हो सकता है कि आपके यह काम आ जाए नहीं तो लास्त रास्ता यह है कि आप कोट में ही प्रॉसीट करें लड़ाई करें लेकिन उससे पहले आप सो कुछ यह भी करना जाओंगा कि अगर आपके पास सेक्षिन 498 का केस बता है कि हमारे पास उपर यह केस जो है जो झूट लगाया गया और कि कोट भी यह मानती है कि आज कटके जोटे लगा जाते हैं आलगी कुछ केसे चोड़कर जाद जो है पर परीशान है अब उसके साथ में आप जो चापिट अधार पर आप और आप पर. अपरोच करें ब अगर आपके पास evidence है कुछ तो evidence दीजिए जरूर तो कुछ न कुछ evidence जरूर होंगे आप उसमें बताएं कि आपने अगर नहीं करेगी तो आपको एक mediation की तौर पर तब तक का इस्टे लोवर कोट में के लिए बेद देगी और उपर वहां पर कोट में आपको दोनों पती पतनी को कर दिए जाएगा जब तक में चलेगा तब तक आपका लोवर कोट का जो भी प्रोसीडिंगे जो भी आपकी अरेस्टिंग बंद रहेगी इस्टे रहेगी और तब तक में सब्सक्राइब को आपको समय काफी मिल दाएगा दूसरा डीवी में भी उसमें जूटे लगाए होंगे आपको आपके उपर कि मारा पीटा मेरे मुझे मुझे गाली गलोंच मुझे प्रताड़ना दी बहुत सारी चीज़ें जो भी हैं तो उसको भी आप हाई कूट ले जा कि यस ने मेरे साथ में मुझे मेरे उपर ये 5 993 कर दिया उसके बाद यी जूटा है पा Lif 확 लसा है तो उसके आधार पर यांकि एक क्रुवल्टी पतनी तरफ से यही वनिक्तामि है प्योगा दिया-चैज़ रह दिया उसके बांद फिर में विच्छी करने का मतलब यह नहीं है कि आप सिर्फ पतनी सिर्फ सहरी रही है उसने section 498 केस कर दिया आपके उपर तो यह भी एक पार्ट माना जाता है तो आप वह भी उसको साथ में उसको अटेज करेंगे यह चीजे जब कहेंगे तो डीवी में आपको लिए कुछ ना कुछ ऐसा कोई पास होगा हो सकता है कि वह इंटरिम इस्टे हो जाए और हो सकता है कि आपको वह हो जाए किसी परकार से कि कोट है कोट की जो अपनी डिस्क्रिशनी पावर है उसको इस्तमाल करते हुए पता नही सक्षिन 125 का है यहां कि जो मेंटेनस है उसके साथ में अगर मेंटेनस का पीसा अगर ऐसा होता है तो उसको भी आप डीवी का जो अब आपको पास्ष्मा आता है तो उसको लगाते हुए और लड़की की जो भी कॉलिफिकेशन है उसको और लड़की के पास प्रॉपर्टी ह जो इसका कुलिफिकेशन के लिखर जाता आप के लिए बचाओ का का पढ़ने लिखनेके बाद विखर नहीं कमाती है तो उसका मतलब तो उसको करना चाहिए कुछ than कुछ तो वह लड़की की पास मालॉं और इसके पता के पास प्रॉपर्टी करते हैं कि तो अगर पिता के पास कितनी प्रॉपर्टी है तो उस property का भी आप हवाला दें कहते हुए कि इसके पिता के दो बच्चे हैं एक दो हैं तीन है जो भी है कि उसमें इतनी डिवाइट होगी तो इनके पास इतनी property आएगी जगी इतने property की मालिक है तो जब एक इनसान इतनी property का मालिक है तो फिर उसमें भी उसको वो maintenance मांग रह यह आपको साथ में तो इन सब चीजों का आप एकटे करते हुए एक साथ रखते हुए आपके पाफ हर चीज को हाई कोट लेकर जाएंगे तो आपको रिलीफ में मिलेगा और आप फिर किसी परिकार से हार्म नहीं पाएंगे और दूसरा जब इतना सब कुछ हो जाता है तो इतनी प्रॉबर्टी है तो आप भी मेंटेनेंस लेने का दिकार है एकॉडिंग तुद्धा स्बस्क्राइब करें ताकि ऐसी ही जनकारी आपके लिए मिल सकते महत्तिकून जनकारी जोगी आपको और आपके परिवार को बचा सकती है तो इतने करना चांगा वाकी आज की द देख लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवारत